नमस्कार, न्यूज़ क्लिक के डेली राउंड अप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं एक बार हेडलाइंस पर। जम्मू कश्मीर पुलिस ने न्यूज़ क्लिक के फोटो जर्नलिस्ट कामरान यूसुफ को पीटा। क्या दिल्ली दंगों की जाँच की आड़ में विरोध का स्वर दबाने की साजिश हो रही है? भारत के कोविड के मामलों की संख्या पहुँची 50 लाख के करीब। आज सुबह दक्षिण कश्मीर के पुलवामा में एक गन फाइट को कवर करने के दौरान फोटो जर्नलिस्ट कामरान यूसुफ को जम्मू एंड कश्मीर पुलिस ने पीटा। कामरान के मुताबिक पुलिस और संदिग्ध आतंकियों के बीच मुठभेड़ से 200 मीटर की दूरी पर थे वे। वे इस वारदात की तस्वीर ले रहे थे जब एक सीआरपीएफ के जवान ने उन्हें और कुछ अन्य पत्रकारों को वहाँ से जाने के लिए कहा। वे सब वहाँ से हट गए। कामरान ने कहा कि जब वे जाने लगे तो कुछ पुलिस वालों ने उन्हें वापस बुलाया और बेसबब उन्हें मारने लगे। इसके बाद कामरान को श्रीनगर के एसएमएचएस हॉस्पिटल पहुँचाया गया, जहाँ असॉल्ट और ट्रॉमा के लिए उनका इलाज किया गया। कामरान निरंतर न्यूज़ क्लिक के लिए भी रिपोर्ट करते हैं और कश्मीर प्रेस क्लब के सदस्य भी हैं। कश्मीर प्रेस क्लब के महासचिव इशफाक तांतरे ने इस घटना की निंदा करते हुए कहा कि कश्मीर प्रेस क्लब प्रशासन द्वारा इस तरह के हमलों का मुद्दा उठाता रहा है। हम इस घटना की घोर निंदा करते हैं और उम्मीद करते हैं कि दोषियों को सजा मिलेगी। आइए सुनते हैं कश्मीर से हमारे लिए रिपोर्ट करने वाले जर्नलिस्ट अनीस जरगार के इस पूरे घटनाक्रम पर क्या कहना है।
जी प्रांजल, तो आज जो ही खबर आई कि आज हिफाजती अमलों और जंगजुओं के बीच में एनकाउंटर शुरू हुआ है पुलवामा के एक इलाके काकापोरा में, तो तकरीबन साढ़े नौ बजे सुबह आज कामरान वहाँ पे पहुँचा पिक्चर्स लेने के लिए। तो वो सिक्योरिटी पेरीमीटर के बाहर खड़ा था, तो सिक्योरिटी पेरीमीटर तकरीबन 200-250 मीटर्स के दूर जो जहाँ पे एनकाउंटर साइट होती है, जहाँ पे गोलियों का तबादला होता है, उससे दूर खड़ा था, बिल्कुल इस सिक्योरिटी पेरीमीटर के बाहर। तो जो ही वो पिक्चर्स ले रहा था तो कुछ सीआरपीएफ के अहलकार उसके पास आए और उससे कहा कि वहाँ से निकलने के लिए। तो कामरान और उसके काफ़ी सारे बाकी सहाफ़ी भी थे जो वहाँ पे अपना काम अंजाम दे रहे थे, तो उन्होंने वहाँ से निकलना शुरू कर दिया और इतने में ही कुछ पुलिस वाल पुलिस के अहलकार, जम्मू एंड कश्मीर पुलिस के अहलकार, उन्हें उसको रोका और वहाँ पे बिना कुछ बताए, बिना कुछ बात किए उस पे डंडे बरसाना शुरू कर दिया। तो कामरान का कहना है कि उस पे उसको काफ़ी चोट आई, वो अपने कैमराज भी बचा रहा था, उसके पास तकरीबन दो कैमराज थे उस टाइम, मोबाइल फ़ोन्स थे, तो वो उनको बचाने की कोशिश भी कर रहा था। तो लेकिन जब पुलिस वालों ने मारना उसको रोका नहीं तो उसने भागना शुरू कर दिया। इतने में भागते भागते वो उस पर इनफैक्ट पुलिस वालों ने डंडा भी फेंका, लेकिन वो अपने आप को बचाने में कामयाब हुआ। और तो भागने के बाद उसको लगा कि उस पर उसको काफ़ी चोट आई है तो वो सीधे अस्पताल पहुँचा। तो उसके साथ कुछ कॉलीग्स भी थे बाकी सारे तो उन्होंने उसको अस्पताल पहुँचा और वहाँ पे कुछ टेस्ट लिए, उसका एक्सरे एक्सरे लिया। तो उसको टांग में थोड़ी सी चोट आई है और बाजू भी उसकी ज़ख्मी हो गई थी। तो लेकिन उसको दवा देने के बाद उसको डॉक्टर्स ने वहाँ पे ट्रीट किया और वो आज अभी बिल्कुल he is feeling better actually right now. तो लेकिन उसको चलने में अभी प्रॉब्लम हो रही है। ये कामरान आज या किसी सहाफ़ी पे पहला हमला नहीं है पुलिस की जानिब से। इससे पहले भी काफ़ी ऐसे वाक़ये पेश आए हैं जहाँ पे सहाफ़ियों पे पुलिस ने या बाकी हिफाजती अमले अमलों के अहल अहलकारों ने फ़ोर्स यूज़ किया है। इनफैक्ट अगस्त पाँच के बाद काफ़ी ऐसे सारे वाक़ये पेश आए हैं जहाँ पे सहाफ़ियों का काम बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हुआ है कश्मीर में। यहाँ की रिपोर्टिंग में बहुत सारा इफ़ेक्ट हुआ है और अक्सर ऐसे वाक़ये पेश आए हैं जहाँ पे सहाफ़ियों को सहाफ़ियों के ऊपर पुलिस ने डंडे बरसाए हैं या उनके काम में रोकथाम, रोक की, रोकने की, उनको काम करने से रोकने की कोशिश की है। इनफैक्ट अगस्त पाँच के बाद काफ़ी सारे ऐसे जगहें हैं जहाँ पे पुलिस बिल्कुल भी सहाफ़ियों को जाने से रोक रोक, रोकती थी और इन इससे ज़ायद भी ऐसे कभी कई वाक़ये पेश आए हैं जहाँ पे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन या काफ़ी सारे ऐसे स्टोरीज़ हैं जिन पे ऊपर पुलिस सहाफ़ियों को पुलिस ने इंट्रोगेट किया है। इनफैक्ट इसी साल अप्रैल में हमारे दो सी जर्नलिस्ट को यूएपीए के यूएपीए लॉ के अंडर बुक किया गया था। उसमें एक गौहर गिलानी है और मसरत ज़हरा जो भी, जो कि कामरान की तरह ही एक फ़ोटो जर्नलिस्ट है, उनको भी यूएपीए के अंदर बुक किया गया था, जिस पे काफ़ी ह्यू एंड क्राई बाद में उठी उठी थी। और यहाँ के सिविल सोसाइटी मेंबर्स, यहाँ के डॉक्टर्स, यहाँ के काफ़ी सारे डिफरेंट इदारों से ताल्लुक़ रखने वाले प्रोफेशनल्स ने भी पुलिस के ख़िलाफ़ काफ़ी सारा कभी तो एहतजाज भी किया है और कभी ये बात भी सामने लाई है कि वो उनको अपना काम करने से काफ़ी सारी अड़चने और काफ़ी सारी रोक रोकने की कोशिश करते हैं। तो सहाफ़ियों के लिए कश्मीर में काम करना आजकल बहुत ही मुश्किल हो गया है और ये मुश्किलात दिन ब दिन ऐसा लग रहा है कि बढ़ते जा रहे हैं। इनफैक्ट आज कश्मीर प्रेस क्लब ने अपने स्टेटमेंट में भी यही बोला है कि पुलिस जो है, पुलिस के अहलकार जो हैं वो सहाफ़ियों को अपना काम करने में रोक, काफ़ी सारी रोक या अड़चने डालते हैं। तो ऐसा उन्होंने कहा है कि वो इस उनको उन्होंने इस कामरान के साथ जो आज मारपीट हुई है उसको भी कंडेम किया है और काफ़ी सारी ऐसी बातें भी सामने फिर से लाई हैं जिसमें सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ पुलिस ने या यहाँ की अथॉरिटीज़ ने मुश्किलें जो है उनके काम में लाई हैं। इनफैक्ट कामरान के ख़िलाफ़ दो दो हज़ार सत्रह में भी उनको कामरान को एक केस के अंदर बंद किया गया था। उन पे यूएपीए का चार्ज, वो पहले ऐसे जर्नलिस्ट हैं कश्मीर के जिन पे यूएपीए चार्ज लगा था और उन, उस चार्ज के तई उनको छः महीने तिहाड़ जेल में गुजारने पड़े और छः महीने के बाद उनको रिलीज़ किया गया, जबकि जब एनआईए ने कोई सबूत कोर्ट में वो लाने से जब कोई सबूत उन्होंने वो नहीं ला पाए। इनफैक्ट अभी भी इस बार इस टाइम पर भी जब हम बात कर रहे हैं तो हमारे एक और सहाफ़ी कश्मीर के आसिफ सुल्तान जो आज दो साल से ज़ायद टाइम हुआ है, वो श्रीनगर के सेंट्रल जेल में he is lodged there and um, he's also booked under UAPA charges and he has been uh, accused of uh, uh, aiding uh, aiding uh, uh, militancy in Kashmir. I don't know the exact uh, charges, but uh, uh, it's the, the charges against have uh, his illegal detention has been uh, उसको काफ़ी ज़्यादा uh, उसको कहा है कि ये जर्नलिज्म के ख़िलाफ़ या उसके ख़िलाफ़ एक पर्सनल वेंडेटा है जो पुलिस या यहाँ की अथॉरिटीज़ उसके ख़िलाफ़ ये चार्जेस जो है उसको स्टोरीज़ जो उसकी स्टोरीज़ थी उसके ख़िलाफ़ एज अ वेंडेटा यूज़ कर रही है। तो ये सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ काफ़ी सारी राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस ने, human rights ऑर्गेनाइजेशंस ने, मीडिया फ्रेटर्निटी ने, मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस ने इनको कंडेम किया है और आज भी और ये सूरत हाल है कि यहाँ के जो लोकल अखबारात हैं वो अपना काम पूरी तरह से अंजाम नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो रिप्रेशन है, जो अथॉरिटीज़ का जो उनकी एक्शंस है, इनफैक्ट उन्होंने रिसेंटली एक मीडिया पॉलिसी भी बनाई है यहाँ के सहाफ़ियों के लिए, जिसको यहाँ के सहाफ़ियों ने, राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस ने और सिविल सोसाइटी ने कंडेम भी किया है। तो ये जो आज कामरान के साथ आज वाक़या पेश हुआ है, ये एक आइसोलेटेड इंसिडेंट नहीं है। It is a it is a part of a series of incidents that that have been carried against uh, journalists in Kashmir to stop them, to intimidate them and to uh, to create hurdles in their work.
दिल्ली दंगों की जाँच जिस तरह से चल रही है उससे लगता है कि गृह मंत्रालय के तहत आने वाली delhi police विरोध की आवाज़ों को अपराधी बनाने की कोशिश में लगी है। इन दंगों की साजिश में कई सारे कई नामों के साथ साथ मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव सीताराम येचुरी, दिल्ली विश्वविद्यालय में हिंदी के प्रोफेसर अपूर्वानंद, फ़िल्म निर्माता राहुल रॉय, जयती घोष आदि के नाम भी सामने आए हैं। आइए देखते हैं क्या कहना है वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह का इस मामले पर।
दिल्ली में जो सांप्रदायिक हिंसा हुई, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं, किस तरह से दिल्ली प्रोग्राम किया गया, सुनियोजित ढंग से सांप्रदायिक हिंसा की गई और बिल्कुल उसी तरह से इसके इर्द गिर्द गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। हमने देखा कि किस तरह से जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले छात्र उमर खालिद की गिरफ्तारी इसी मुतल्लिक की गई। हमने देखा है कि देश की राजधानी को जलाने वाले कौन लोग थे। हम जानते हैं गोली मारो सालों को, देश के गद्दारों को नारा भाजपा के कपिल मिश्रा सहित कौन-कौन लोग लगा रहे थे। सब कुछ कैमरे में था, बहुत से और भी कैमरे में फुटेज हैं। सारी चीजें होने के बावजूद किन लोगों के नाम सामने उछाले जा रहे हैं। बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड ढंग से कुछ नाम बाहर आते हैं। CPM के महासचिव सीताराम येचुरी का नाम आया, स्वराज पार्टी से जुड़े हुए योगेंद्र यादव का नाम सामने आया, अर्थशास्त्री जयती घोष का नाम सामने आया, फिल्म मेकर और लगातार नफरत के खिलाफ कैंपेन कर रहे, अमन की बात करने वाले फिल्म मेकर राहुल रॉय का नाम सामने आया। और ये सब कुछ मीडिया में ऐसे आया, ऐसे भेजा गया, ऐसे प्रचारित और प्रसारित किया गया, मानो ये लोग भी हिंसा करने वाले, हिंसा को ऑर्गेनाइज करने वाले लोग हैं। जब इस पे हंगामा हुआ तब उन्होंने साफ कह दिया कि अरे नहीं, ये तो एक जो व्यक्ति गिरफ्तार है उसके बयान का हिस्सा था, जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है कि यह कोर्ट में एडमिसिबल एविडेंस नहीं है। लेकिन अगर यह एडमिसिबल एविडेंस नहीं था, तब जिस तरह से इसके इर्द गिर्द पॉलिटिक्स खेली गई, जानबूझकर इसके बारे में बातचीत की गई, उसका मकसद बहुत साफ है। क्योंकि इससे पहले भी हमने देखा है कि जिन लोगों की बाद में गिरफ्तारियाँ हुई, जिसमें उमर खालिद भी शामिल हैं, उनका नाम भी इसी तरह से क्रम में आया। अपूर्वानंद का नाम लंबे समय से इसी तरह से हमारे बीच में उछाला जा रहा है। ये जो तमाम नाम अभी आए हैं, इसमें अपूर्वानंद भी हैं, जो दिल्ली विश्वविद्यालय में पढ़ाते हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, और जिस समय दिल्ली जल रही थी, ये तमाम नाम प्रत्यक्ष तौर पे या अप्रत्यक्ष तौर पे इस दिल्ली को जलने से बचाने में अपना अपना छोटा योगदान दे रहे थे। और यह सब ऑन रिकॉर्ड है। कौन कहां क्या कर रहा था इस बारे में कहीं कोई भ्रम नहीं है। जिन लोगों को delhi police ने गिरफ्तार भी किया है, चाहे वो पिंजरा तोड़ की कार्यकर्ता हो या सफूरा जरगर इससे पहले जो गिरफ्तार की गई, उनके बारे में भी इस तरह का कोई एविडेंस अभी तक delhi police सामने नहीं ला पाई है। सवाल है, आखिर मकसद क्या है delhi police का इस तरह से इन राजनीतिक कार्यकर्ताओं को, CPM के महासचिव को टारगेट पर लेना, निशाने पर लेना।
स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज 15 सितंबर सुबह 8 बजे जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में कोरोना के तिरासी हज़ार आठ सौ नौ नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में एक हज़ार चौवन मरीजों की मौत भी हुई है। इसी बीच कोरोना से पीड़ित उन्यासी हज़ार दो सौ बानवे मरीजों को स्वस्थ भी किया जा चुका है। देश भर में अब कोरोना मामलों की संख्या उनचास लाख तीस हज़ार दो सौ छत्तीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में रिकवरी रेट अठहत्तर दशमलव दो आठ फीसदी हो गया है, यानी कुल संक्रमित मरीजों में से अड़तीस लाख उनसठ हज़ार तीन सौ निन्यानवे मरीजों को ठीक किया जा चुका है। लेकिन कोरोना से अब तक अस्सी हज़ार सात सौ छिहत्तर मरीजों की मौत भी हो चुकी है। इसी के साथ देश में सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर नौ लाख नब्बे हज़ार इकसठ हो गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक पाँच करोड़ तिरासी लाख बारह हज़ार दो सौ तिहत्तर सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से दस लाख बहत्तर हज़ार आठ सौ पैंतालीस सैंपल की जांच बीते चौबीस घंटों में ही हुई है। न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में बस इतना ही। इन सभी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं हमारी website NewsClick.in, हमारी Hindi website Hindi dot NewsClick dot in. हमें सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पर, फॉलो कीजिए फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। धन्यवाद।